ये गाईज, वेलकम बाक तो मैं चानल, आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि अप अपने सिस्टम पर पाइथन की फ्लास्क लाइबरेरी या मॉडुल कैसे इंस्टॉल करें तो चलो गाईज, वीडियो स्टार्ट करते हैं, सबसे पहले मैंने कमांड प्रॉंप स्टार्ट कर दिया, ये मैंने इसलिए स्टार्ट किया है कि मैं आपको दिखाना चाती हूँ कि मेरे पास कौन सा पाइथन और पी आईपी का वर्जन है, तो गाईज, उसके लिए simply मैंने python space-version type कर दिया है और आप देख सकते हैं यहाँ पे guys यह मुझे python का latest version बता रहा है जो मेरे system पे install है और उसके बाद guys अब मैं type करूंगी pip space-version जो कि मुझे मेरे pip का version बताएगा तो आप यहाँ पे देख सकते हैं मेरे system पे python और pip दोनो install है जो कि आपको चाहिए यह flask module install करने के लिए अब guys मैं ideally open करती हूँ तो मैंने search box में ideally type कर दिया है यह मैं इसलिए start कर रही हूँ जस्ट आपको दिखाने के लिए कि मेरे system पे already flask library नहीं है तो guys अब मैं यहाँ पे import flask type कर देती हूँ अब आप देच सकते हैं मुझे यह यह एरर बता रहा है no module named flask मतलब मेरे system पे flask नहीं है तो मुझे यह error शो कर रहा है तो मैं क्या करती हूँ मैं आपको इस library को install करने का step बता देती हूँ तो फिर से command prompt पे आजाएए और वहाँ पे type कीजए pip space install space flask यह command है जो आपके system पे क्या करेगा flask library install कर देगा तो आप देख सते installation चालू हो गया है और यह बहुत कम टाइम लेता है और गाईस मेरा installation successful भी हो गया है यह मुझे यहाँ पे बता रहा है मतलब उसके लिए जो भी required चीज़े थी उसने डाउनलोड कर दिया है ठीक है तो डाउनलोड तो हो गया अब हम इसको वेरिफाइ करेंगे तो वेरिफाइ करने के लिए फिल से चलो कहा जाते है idl.e पे तो यहाँ पे आते हैं guys idl.e पे और फिर से वही command type कर देंगे import flask तो अब guys हमको error नहीं आना चाहिए तो आप देख सकते हैं यहाँ पे मुझे कोई error नहीं आ रहा है मेरा shell return हो गया है ठीक है तो मतलब आपका flask install हो गया अब चलो उसका version भी print कर देते हैं तो मैं print method में flask.underscore.underscore.version दे देती हूँ और आप देख सकते हैं मुझे flask का version भी show कर दिया है so guys आपका flask successfully install हो गया है I hope मेरे वीडियो को follow करके आपने flask अपने system पे install कर लिया तो guys अगर मेरे वीडियो ने आपको जरा भी help किया हो तो मेरे वीडियो को like करना मत भूलना और कोई query है तो comment box में डाल देना और guys अगर आप मेरे चानल पे नए है तो मेरे चानल को please subscribe कर दीजियो और bell icon भी hit कर दीजिये जो की कोई भी वीडियो में डालूँगी तो आपको notification सबसे पहले मिल जाएगा और guys मेरा एक channel English में भी है coding में सिखाती हूँ टुटोरियल बहुत सारे है मेरे उस channel पे आप उसको भी subscribe कर सकते हैं उसका link मैंने description box में दे दिया है मैं बहुत सारे social media पे भी हूँ आप follow कर सकते हैं मुझे link description box में है और अगर आपको free में books, notes, pdf चाहिए तो उसके लिए मेरा telegram join करना मत भूलना, सब मैं free में share करती हूँ उसका भी link description box में है so thank you guys for watching my video till end, मिलती हूँ आपको next video में, तब तक के लिए bye, take care, keep learning